देखें कुछ किचन के आसान tips and tricks. Number एक, कटहल को काटने से पहले हाथों और चाकू पे तेल लगा लें, इससे चाकू पे चिपकेगा नहीं और आसानी से कट जाएगा। नंबर टू, घर पर पनीर बनाते समय इसे नींबू का रस की बजाय फिटकरी से फाड़ें। ऐसा करने से कम दूध में अधिक पनीर निकलेगा। नंबर थ्री, पराठों को क्रिस्पी और कुरकुरा बनाने के लिए उसे मक्खन से सेकें। नंबर चार, अंकुरित अनाज को फ्रिज में रखने से पहले उसमें एक चम्मच नींबू का रस मिला दें, इससे फ्रिज में स्मेल नहीं आएगी। नंबर पाँच, रोटी बनाने के बाद यदि आटा बच जाए तो उसमें देसी घी लगाकर फ्रिज में रखें। ऐसा करने से आटे में कालापन नहीं आएगा। नंबर छः, गुड़ का कोई भी डिश बनाते हैं तो उसे कूट कर पानी में डाल दें, इससे मिट्टी कचरा नीचे बैठ जाएगा और फिर उसे छान कर इस्तेमाल करें। नंबर सात, पिसी हुई हल्दी को ख़राब होने से बचाने के लिए उसमें साबुत लाल मिर्च रख दें। नंबर आठ, डोसा बनाने वाले तवे पे रात को ही तेल लगाकर रख दे, इससे डोसा चिपकेगा नहीं। नंबर नाइन, सूखी नारियल फ्रिज में या चावल के डिब्बे में रखने से जल्दी ख़राब नहीं होती है। नंबर टेन, लौंग की खुशबू से कॉकरोच भाग जाते हैं। दस से बारह लौंग को पीसकर उसमें नीम का तेल मिलाकर कोनों में स्प्रे करें, कॉकरोच नहीं आएंगे। वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नंबर इलेवन, आंखों की रोशनी के लिए खरबूजा खाना बहुत अच्छा होता है। जितना अधिक खाएंगे उतना ही आपको लाभ मिलेगा। नंबर ट्वेल्व, दाल के डिब्बे में हींग और तेज़पत्ता डाल के रखने से दाल जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। I hope कि आपको मेरी सारी टिप्स पसंद आई होंगी। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching.